Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains competition, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की तैयारी आप लोगों को एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जाती है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का कुछ कंटेंट एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद में आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट देखने के लिए आपको या तो किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। मैग्नेट ब्रेन्स में ऐसा नहीं होता। मैग्नेट ब्रेन्स प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को स्मूथली कर सकें एंड अच्छे से आप अपना सिलेक्शन वगैरह ले सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें। ना सिर्फ समाज में आपका एक सम्मान हो, प्रतिष्ठा बने, बट साथ ही साथ आप लोग उन पदों पर बैठकर काम करते हुए देश की तरक्की और उन्नति में भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकें। यही मैग्नेट ब्रेन्स का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और इसी नोट पर हम भी अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो लास्ट सेशन में हम लोगों ने हमारा जो Constitution मेकिंग की प्रक्रिया थी उसमें हमने ये देखा था कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली ने कौन-कौन सी आपकी कमिटीज़ और सब कमिटीज़ बनाई थी और कौन सी कमेटी क्या काम कर रही थी, सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी कौन सी थी और इससे रिलेटेड जो भी दूसरी बातें थी वो सारी हम लोगों ने देखकर ख़त्म करी थी कि ड्राफ्ट Constitution कैसे क्या बनाया गया था, फिर उसमें क्या चेंजेस वगैरह हुए थे वगैरह वगैरह। आज उसी के आगे हम लोग अपनी बातचीत को बढ़ाएंगे और हमारा जो Constitution अल्टीमेटली बनकर तैयार हुआ, फिर उसका इनैक्टमेंट किस तरह से करवाया गया, वो लागू कैसे हुआ, उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। तो आज का जो सेशन रहने वाला है इंटरेस्टिंग सेशन रहेगा। उसमें संविधान का इनैक्टमेंट कैसे हुआ, किस तरीके से आपका Constitution लागू हुआ, वो सारी की सारी बातचीत हमको देखकर खत्म करनी है। So now without any further ado here we begin. Subject हमारा general studies का indian polity या फिर Indian polity and governance. Topic जो हम पढ़ रहे हैं making of the Constitution, और उसमें सब टॉपिक जो आज रहने वाला है enactment of the constitution. Interesting है, बहुत मजा आएगा, बहुत इंफॉर्मेटिव और हम काफी सारी चीजें यहाँ पर सीखेंगे। चले अब शुरू करते हैं सर। तो हम लोगों ने ये देखा था कि हमारी जो वेरियस आपकी कमिटीज और सब कमिटीज वगैरह कंस्टिट्यूएंट असेंबली या संविधान सभा ने बनाई थी Constitution मेकिंग की प्रोसेस के अलग अलग कामों को एड्रेस करने के लिए या देखने के लिए, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारी कमेटी थी वो थी ड्राफ्टिंग कमेटी, और इन लोगों के ऊपर ये जिम्मेदारी थी कि आप संविधान का ड्राफ्ट जो है वो बनाकर तैयार करोगे। मतलब ये कि जो अलग अलग आपकी कमिटीज ने आपको रिपोर्ट वगैरह दी है उन सबको कंसिडर कर कर उनमें उनको फिर जो है आपको आपका जो Constitution का ड्राफ्ट बनाना है या कच्चा चिट्ठा बनाना है उसमें आपको शामिल करना है, वो सारी चीजें कर करा के इन्होंने एक आपका कच्चा चिट्ठा या फिर एक ड्राफ्ट बनाकर तैयार किया, उसको जनता के सामने रखा गया। जनता ने फिर आठ महीने उनको दिए गए कि आपको जो भी भाई पढ़ पढ़ा के अपनी तरफ से चेंजेस या सजेशंस देने हैं या जो अमेंडमेंट्स वगैरह आप बताना चाहते हो वो आप बताओ। जनता ने आठ महीने डिबेट एंड डिस्कशन वगैरह कर कर वो अपने जो अपने अलग अलग जो आपके सुझाव वगैरह थे वो दिए, उन सबको कंसीडर कर कर अल्टीमेटली इन लोगों ने फिर जो है सेकंड ड्राफ्ट जो है वो बनाकर तैयार किया।
अब ये जो आपका सेकंड ड्राफ्ट है या फिर इस तरह से कह सकते हैं जो फाइनल ड्राफ्ट वगैरह था, डॉक्टर अंबेडकर साहब ने इसको संविधान सभा के सामने जो है पेश कर दिया, कंस्टिट्यूएंट असेंबली के सामने 4 नवंबर 1948 को रख दिया फर्स्ट रीडिंग के लिए। फर्स्ट रीडिंग का मतलब हम लोग जब आगे बात करेंगे कि संसद में कानून कैसे पास होते हैं तब ज्यादा डिटेल में देखेंगे कि फर्स्ट रीडिंग, सेकंड रीडिंग और थर्ड रीडिंग क्या होती है। फिलहाल इतना समझिए कि अगर आपको किसी भी चीज को लोकतांत्रिक तरीके से पास करवाना है, कानूनी प्रक्रिया से अगर आप उसको पास करवाना चाहते हैं, किसी भी बिल को, किसी भी कानून, किसी भी बिल को या किसी आ, कोई अगर आपने कोई प्रस्ताव है कानून का, अगर उसको आपको पास करवा के आ, पास करवा के आपको उसको कानून बनवाना है तो उसकी एक प्रक्रिया होती है। उस प्रक्रिया में तीन स्टेप्स आती हैं, इनको बोला जाता है first reading, second reading, third reading. इसमें बेसिकली स्क्रूटिनी की जाती है उस बिल की या फिर जो भी वो प्रस्ताव वगैरह है, और उसमें कुछ चेंजेस या फिर जो भी मॉडिफिकेशन वगैरह करने कर कराकर उसको जो है पास किया जाता है। तो उसकी प्रक्रिया में तीन स्टेजेस आती हैं। बाद में हम लोग उसको बहुत डिटेल में देखेंगे, फिलहाल इतना समझिए कि कॉन्स्टिट्यूट आपका जो कोई भी अगर बिल या फिर कोई भी प्रस्ताव पास किया जाता है तो उसके लिए इस प्रक्रिया को अपनाया जाता है। जब संविधान को भी लोकतांत्रिक तरीके से पास किया जा रहा है तो उसको भी उसी प्रक्रिया से गुजरना पड़ा, तो उसकी भी फर्स्ट रीडिंग हुई, उसकी भी सेकंड रीडिंग हुई, उसकी भी थर्ड रीडिंग हुई, उसी के बारे में अपने को बात करनी है। तो पूरा आपका जो फाइनल ड्राफ्ट वगैरह बनकर तैयार हो गया, तो डॉक्टर अंबेडकर ने असेंबली के सामने उसको फर्स्ट रीडिंग के लिए या फिर कंसिडरेशन के लिए जो है 4 नवंबर 1948 को रख दिया। फर्स्ट रीडिंग वगैरह जो है उसकी हुई, आपका असेंबली ने कंसिडरेशन वगैरह किया, आपका इसमें जो है जनरल डिस्कशन वगैरह चलता रहा। फर्स्ट रीडिंग में मतलब एकदम बहुत डिटेल में आप किसी भी चीज को नहीं देखते, उसको बस जनरली कंसिडर किया जाता है। बाद में हम लोग जब डिटेल में पढ़ेंगे तब आपको बात ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी। फिलहाल इतना समझिए कि सरसरी निगाह मारना जिस जिसको हम लोग कहते हैं, फर्स्ट रीडिंग में लगभग कुछ ऐसा ही जो है होता है। तो असेंबली जो है उसने बिल के ऊपर जनरल डिस्कशन वगैरह पांच दिनों तक किया। चार नवंबर को इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, 9 नवंबर 1948 तक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बिल आपका जो संविधान का ड्राफ्ट है या जो फाइनल ड्राफ्ट डॉक्टर अंबेडकर साहब ने रखा था उसके ऊपर चर्चा होती रही, परिचर्चा हुई, जो भी है आपका जनरल डिस्कशन वगैरह चलता रहा। इसके बाद में आती है अगली स्टेप जिसको बोलते हैं सेकेंड रीडिंग। किसी भी बिल के या किसी भी प्रस्ताव के पास होने की जो प्रक्रिया होती है उसमें सेकेंड रीडिंग सबसे इंपॉर्टेंट होती है। उसमें क्लॉज बाय क्लॉज एक एक पैराग्राफ में, एक एक लाइन में क्या क्या लिखा गया उसको एक उसके एक एक वर्ड को जो है कंसिडर किया जाता है। तो एक बार जब आपकी फर्स्ट रीडिंग होकर खत्म हो गई, जनरल आपने सरसरी निगाह मार ली और उसमें जो भी आपको आपके दिशा निर्देश वगैरह देने थे वो दे दिए और उसका पालन हो गया, उसके बाद में बिल को रखा गया। उसके बाद में आपका संविधान जो है उसके ड्राफ्ट को रखा गया सेकंड रीडिंग के लिए। सेकंड रीडिंग का मतलब क्या, उसके एक एक क्लॉज बाय क्लॉज को जो है कंसिडर किया गया और इसमें बहुत डिटेल में जो है आपका चर्चा और परिचर्चा हुई। अब क्योंकि इतना डिटेल में आप काम करोगे तो ऑब्वियसली बात है आपको वक्त भी लगेगा उस चीज में। तो देखिए 15 नवंबर 1948 से आपकी जो है सेकंड रीडिंग शुरू हुई थी और वो अक्टूबर 17 1949 तक चली, यानी कि काफी सारे महीनों तक जो है सेकंड रीडिंग चली। सेकंड रीडिंग हमेशा लंबी चलती है, इसको अपने को ध्यान रखना है।
बाद में जब मैं आपको पूरा प्रक्रिया पढ़ाऊंगा कि संसद में किस तरह से कानून पास होते हैं तब बहुत डिटेल में देखेंगे, पर याद रखिएगा एक सरसरी निगाह मार ली फर्स्ट रीडिंग, और उसके बाद एक एक लाइन जो है, एक एक वर्ड, एक एक पैराग्राफ को डिटेल में देखा, वो कहलाती है सेकंड रीडिंग। तो पहली आपकी सेकंड रीडिंग जो है कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्ट की वो शुरू हुई आपका नवंबर 15 1948 से और 17 अक्टूबर 1949 तक चलती रही। एक एक क्लॉज का जो है कंसिडरेशन किया गया और उसके बाद सेकंड रीडिंग वगैरह जो है हो गई। अब इस स्टेज में सात हजार छह सौ तिरपन, seven thousand six hundred and fifty three amendment propose किए गए। कितने, मतलब कितना डिटेल में जो है इसको डिस्कस किया गया था कि सात हजार, साढ़े सात हजार से ज्यादा अमेंडमेंट या फिर आपके संशोधन वगैरह जो है उनको प्रपोज किया गया, उनका प्रस्ताव रखा गया। इसमें से दो हजार चार सौ तिहत्तर, two thousand four hundred and seventy three के ऊपर जो है एक्चुअल में आपका कंसिडरेशन वगैरह हुआ, उसके ऊपर डिबेट एंड डिस्कशन वगैरह हुआ, उनको असेंबली में डिस्कस किया गया। चले आगे बढ़ते हैं। थर्ड रीडिंग जो है उसकी वो शुरू हुई ड्राफ्ट की 14 नवंबर 1949 से। थर्ड रीडिंग जो होती है इसमें कंसिडरेशन कंसिडरेशन कुछ नहीं होता, इसमें चर्चा सिर्फ इस बात के ऊपर होती है कि जो प्रस्ताव है इसको पास करना है या फिर नहीं करना है। पहली रीडिंग में आपने सरसरी निगाह मार ली, दूसरी रीडिंग में एक एक लाइन, एक एक वर्ड, एक एक अक्षर जो है, एक एक मात्रा, बिंदु सब कुछ देख लिया आपने। उसके बाद में अब तीसरी रीडिंग में उसके ऊपर चर्चा नहीं होती कि इसमें क्या लिखा है क्या नहीं लिखा। उसमें फिर आपका कंसिडरेशन जो है इस बात के ऊपर रहता है कि तुम्हें पास करना है, ये जो आपकी ये आपकी जो ये सभा है या संसद है या जो असेंबली है उसके सामने जो प्रस्ताव रखा गया जिसकी फर्स्ट रीडिंग और सेकंड रीडिंग करके एकदम डिटेल में उसको देख लिया गया, क्या इसको पास करना है, हाँ या ना, इसके ऊपर आपको वोटिंग करवानी होती है और वो जो प्रक्रिया है उसे थर्ड रीडिंग बोला जाता है। तो जब इसको एकदम सरसरी निगाह भी मार ली गई ड्राफ्ट के ऊपर, सेकंड रीडिंग में डिटेल में भी एक एक चीज देख ली गई, उसके बाद में इसकी जो थर्ड रीडिंग है इस बिल की वो शुरू हुई नवंबर 14 1949 को, और 14 नवंबर 1949 को फिर जब आप अब जब ये आपका जो अल्टीमेटली थर्ड रीडिंग होती है तो उसमें बहस सिर्फ इस बात पे होती है पास करना है हाँ या पास नहीं करना है ना, हाँ या ना के अलावा और कोई बात नहीं होती है। तो वो जो आपका पूरा आपका ये जो थर्ड रीडिंग वगैरह है इसमें डॉक्टर अंबेडकर साहब ने एक मोशन वगैरह आगे रखा जिसमें यह बोला गया the constitution as settled by the assembly be passed, यानी कि इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर चर्चा होगी और इसके ऊपर वोटिंग होगी। जो संविधान है जिसको हमारी संविधान सभा ने फाइनली सेटल डाउन किया है, इसको इतना डिटेल में देखने के बाद हम लोग फाइनली इस एग्रीमेंट पे पहुंचे कि हमारा संविधान जो है इस तरीके से होगा, पहले लाइन, पहले अक्षर, पहले पन्ने से लेके आखिरी लाइन, आखिरी अक्षर, आखिरी सेंटेंस, आखिरी डॉट तक ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस कर ली और फाइनली हमने निर्णय लिया कि हमारे देश का संविधान इस तरह से होगा। अब आखिरी बात या फिर आखिरी प्रस्ताव या मोशन यह है कि इसको पास करना है जस का तस, हाँ या ना, अब चेंजेस वगैरह की बात नहीं होगी, इसको बोला जाता है थर्ड रीडिंग। तो डॉक्टर अंबेडकर साहब ने इसकी थर्ड रीडिंग के लिए यह प्रस्ताव रखा, the constitution is settled by the assembly, यानी कि इस असेंबली ने जो फाइनली एग्रीमेंट किया, जो सेटल डाउन किया संविधान का, इसको ऐसा कैसा पास करना है या नहीं करना है, इसको लेकर यह जो प्रस्ताव रखा गया। इस पर्टिकुलर मोशन जो था, ये ड्राफ्ट, ये जो आपका ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन का मोशन था कि असेंबली ने इसको जैसा कंसीडर किया, इसको इसको जैसा सेटल डाउन किया वैसा पास किया जाए, इसके ऊपर फाइनली जो है आपका वोटिंग वगैरह हुई और अल्टीमेटली 26 नवंबर 1949 को ये जो मोशन था कि संविधान सभा ने जिस तरह से इसको डिसाइड किया उस तरह से इसको पास किया जाए, इस प्रस्ताव को या, या डॉक्टर अंबेडकर साहब के इस प्रस्ताव को या फिर इस मोशन को जो है पास किया गया। इस पे इसको जो है फाइनली असेंबली ने पास किया और उसी दिन जो है इसके ऊपर जितने आपके मेंबर्स वगैरह थे सबने अपने हस्ताक्षर किए और जो आपके प्रेसिडेंट थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब, उन्होंने भी जो है साइन किए इसके ऊपर। इस वक्त जो आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की टोटल स्ट्रेंथ थी वो थी 299 मेंबर्स की, 299 मेंबर जो थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बैठ के काम कर रहे थे। इसमें से जिस दिन आपकी थर्ड वोटिंग, आपका जो थर्ड रीडिंग है और उसके तहत ये जो प्रस्ताव था डॉक्टर अंबेडकर साहब का, इसके ऊपर जब वोटिंग हुई है तो दो सौ चौरासी लड़के मौजूद थे इंक्लूडिंग द प्रेसिडेंट. इन लोगों ने जो है इसको पास किया और पास करने के बाद में इसके ऊपर साइन किया गया। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात है, 26 नवंबर 1949 के दिन जो है ये आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने आपका जो संविधान का फाइनल ड्राफ्ट है उसको पास कर दिया। आपकी जो प्रस्तावना है भारत के संविधान की, जिसमें या फिर भारत के संविधान की जो प्रियम्बल है उसमें यही तारीख लिखी हुई है Constitution के पास होने की। इसको, इससे, इसको लेके कंफ्यूज मत होइएगा। यही जो डेट है ये आपकी प्रियम्बल में मेंशन्ड है as the date on which the people on which the people of India and the constituent assembly adopted, enacted and give themselves the constitution. मतलब ये कि फाइनली 26 नवंबर 1949 को भारत का संविधान जो है संविधान सभा के द्वारा पास कर दिया गया और भारत की जो प्रियम्बल है, भारत की जो प्रस्तावना है संविधान की, जिसके बारे में आने वाले लेक्चर्स में बात करेंगे हम लोग, डिटेल में देखेंगे उसे, उसमें यही तारीख मेंशन की गई है कि इस तारीख को जो है आपका भारत का संविधान पास किया गया था। अब आप लोग बोलोगे कि भारत का संविधान तो रिपब्लिक डे यानी कि 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ है, बिल्कुल सही बात है, मगर भारत की प्रियम्बल में यह तारीख डाली गई है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में भारत के लोग जो संविधान सभा में बैठे हुए थे या संविधान सभा में बैठे हुए वो लोग जो भारत के लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन भाई लोगों ने अल्टीमेटली इस तारीख को जो है ये संविधान इनैक्ट करवाया है, इसको पास करवाया है और उसको अडॉप्ट करवाया है। तो प्रियम्बल में Constitution के अडॉप्शन की जो तारीख लिखी हुई है वो 26 नवंबर 1949 लिखी हुई है, ना कि 26 जनवरी 1950। कंफ्यूज नहीं होना है इस चीज में। अब 26 जनवरी 1950 को फिर संविधान क्यों लागू हुआ जब इसमें ये आपका डेट ये लिखी गई है, या फिर 26 जनवरी 1950 से या 26 जनवरी को रिपब्लिक डे क्यों मनाया जाता है जब 26 नवंबर को संविधान पास हो गया, उस सवाल का जवाब अभी आपको आगे दूंगा, मगर ध्यान रखना है इस दिन ये आपका, इस तारीख को आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये पास हो गया था और यही तारीख तारीख जो है आपका प्रियम्बल में मेंशन की गई है। चलें आगे बढ़ते हैं। तो जब हमारी संविधान सभा ने 26 नवंबर 1949 की तारीख को या उस दिन हमारा ये संविधान पास किया था, या फिर यूं बोलूं कि इसको इनैक्ट किया था, उस दिन इस संविधान में एक प्रियम्बल थी, इसको हम लोग हिंदी में प्रस्तावना बोलते हैं, या फिर एक प्रस्तावना थी जिसे अंग्रेजी में प्रियम्बल बोला जाता है। 395 या तीन सौ पंचानवे के करीब आर्टिकल्स थे और आठ शेड्यूल्स थी। अब ये आर्टिकल्स क्या होते हैं और ये शेड्यूल्स क्या होती हैं हम लोग आगे देखेंगे, डिस्कस करेंगे इसे डिटेल में, मगर फिलहाल इतना समझिए कि संविधान का एक पार्ट होता है। तो आज की तारीख में अगर आप देखोगे तो संविधान में ये संविधान सिर्फ इतना सही नहीं है।
आपका 26 जनवरी 1950 को रिपब्लिक डे के दिन पूरी तरह से संविधान जब लागू हो गया, उसके बाद से लेके आज की तारीख तक में कई सारे इसमें अमेंडमेंट्स वगैरह और काफ़ी सारे चेंजेस किए जा चुके हैं। तो आर्टिकल्स की संख्या भी बढ़ गई है और शेड्यूल्स की संख्या भी बढ़ गई है। मगर ये क्वेश्चन कईयों बार पूछा जाता है कि ओरिजिनल जो आपका Constitution था, जो आपका एक्चुअल संविधान बनाया गया था, उसमें कितने आर्टिकल्स थे, उसमें क्या क्या था, कितने शेड्यूल्स थी। तो ये अपने को याद रखना पड़ेगा कि भारत का संविधान 26 जन आपका नवंबर 1949 को जिस दिन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एनैक्ट करा था या जिस दिन उन्होंने अडॉप्ट किया था उस दिन, या जिस दिन पास किया था, एक प्रस्तावना या फिर एक प्रियम्बल, तीन सौ पंचानवे या 395 आर्टिकल्स और आठ शेड्यूल। अब एक बात और जो ध्यान रखने वाली है वो ये है कि आपका जब ये तीन सौ पंचानवे आर्टिकल और ये आठ शेड्यूल जो है बन गए या फिर ये पास हो गए या फिर इनका जब इनैक्टमेंट वगैरह हो गया, उसके बाद में आपकी प्रियम्बल या फिर उसके बाद में आपकी प्रस्तावना को पास किया गया। तब ये कितनी अजीब बात है या कितनी आपको आश्चर्यचकित करने वाली बात लगेगी कि पूरी की पूरी किताब लिख दी, उसके बाद में तुमने उसकी प्रस्तावना को लिखा है, या फिर पूरी की पूरी किताब को लिख चुकने के बाद में आपने उसकी प्रस्तावना को जो है उसमें डाला है। जनरली ऐसा होता नहीं है। होता तो क्या है, जैसे आप लोग ऐसे वगैरह भी लिखते हो तो सबसे पहले उसमें प्रस्तावना या फिर प्रियम्बल आती है, इंट्रोडक्शन आता है, उसके बाद में बॉडी आती है, उसके बाद में कंक्लूजन आता है। यहां पर बॉडी कंक्लूजन सब कुछ पहले बना लिया गया, इंट्रोडक्शन उसके बाद में लिखा गया। ऐसा क्यों किया गया था वो हम लोग तब डिस्कस करेंगे जब हम लोग प्रियम्बल पढ़ेंगे। फिलहाल इतना याद रखिएगा, इस बात को दिमाग में जहन में उतारिएगा कि एक बार जब भारत का पूरा संविधान इनैक्ट हो गया था, प्रियम्बल को उसके बाद में इनैक्ट किया गया था। पूरा संविधान लिख चुकने के बाद में भारत की संविधान सभा ने भारत की संविधान की प्रस्तावना को पास किया था या इनैक्ट किया था। क्यों किया था वो प्रियम्बल का लेक्चर में डिस्कस डिटेल में डिस्कस करेंगे, मगर ये किया गया था। ये बहुत आश्चर्यचकित करने वाली बात है, बड़ी अजीब और उल्टी सी बात लग रही है कि आपका कान को ऐसे ना पकड़ के एकदम सर हाथ घुमा के ऐसे पकड़ रहे हो, क्योंकि जनरली ऐसा होता नहीं है। पहले प्रस्तावना लिखी जाती है, फिर बॉडी आती है, उसके बाद मेन कंटेंट आता है किताब का और उसके बाद कंक्लूजन आता है। आप यहाँ पे इसका एकदम ऑल टुगेदर उल्टा कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो यहाँ पे, आप पहले बॉडी और कंक्लूजन बना रहे हो, फिर आप प्रस्तावना या फिर इंट्रोडक्शन लिख रहे हो। क्यों किया गया था इसका जवाब मैं आपको प्रियम्बल वाले लेक्चर में दूंगा, मगर फिलहाल इतना याद रखना है। इसको भी सवाल बना के पूछा जाता है कि प्रियम्बल संविधान बनाने के पहले इनैक्ट हुआ था पूरा, या प्रियम्बल संविधान बनाने के बीच में इनैक्ट हुआ था, या प्रियम्बल संविधान पूरा बन चुकने के बाद में इनैक्ट हुआ था। तो याद रखिएगा पूरा संविधान बन चुकने के बाद में प्रियम्बल को इनैक्ट किया गया था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब जो उस वक्त आपके भारत सरकार के लॉ मिनिस्टर भी थे, इन्होंने आपका ड्राफ्ट Constitution जो है असेंबली में उसको पायलट किया था या फिर उसको वो आगे लेकर चले थे। जो भी बदलाव वगैरह किए जा रहे थे वो चेंजेस वगैरह अमेंडमेंट्स की जिम्मेदारी भी उनके ऊपर थी। और उसके बाद में अगर उनको लगता था कि कोई नाजायज़ डिमांड है, कोई नाजायज़ अमेंडमेंट मांगा जा रहा है, तो उसको फिर पास ना होने देना और उसको उसका संविधान के ऊपर असर ना आना, अननेसेसरी छेड़छाड़ भी लोगों के द्वारा ना किया जाना, इस चीज़ को भी उन्होंने इंश्योर किया था। तो वो इसको लेकर गए थे आगे। इन्होंने बहुत प्रोमिनेंट तौर पर जो है Constitution में जब डेलिब्रेशन हो रहा था, संविधान के एक एक प्रस्ताव, एक एक आपके प्रोविजन पे जब बातचीत हो रही थी और जब लोग सवाल उठाते थे कि ये प्रोविजन क्यों डाला गया है या फिर इसमें ये क्यों नहीं किया गया, वो क्यों नहीं किया गया, क्योंकि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर साहब थे तो ये खड़े होकर जवाब देते थे कि इन इन वजूहात के कारण ये इस चीज़ को लिया गया है और इस चीज़ को नहीं लिया गया, जो आप बोल रहे हैं उसको क्यों नहीं किया जा सकता या पूरा का पूरा क्यों नहीं किया जा सकता या शामिल करेंगे, जो भी बातचीत है हर एक उसमें फिर जो है आपका डिटेल्स इन्होंने जवाब दिए और खड़े होकर बाकायदा उसमें पार्टिसिपेट वगैरह किया है। तो उनका एक बहुत, आप ये कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है पूरे संविधान के पास, पूरी जो पा, पासिंग की प्रक्रिया रही है उसमें रहा है। इनको जाना जाता था इनके लॉजिकल, फोर्सफुल और परसुएसिव आर्ग्यूमेंट्स के लिए जो है संविधान सभा के सामने रखते थे। कोई भी बात मतलब ऐसी नहीं करते थे कि जो अतार्किक हो, एकदम लॉजिक के साथ में अपनी बात को रखना, ऑन टू द पॉइंट जो आप पूछ रहे हो उसको एकदम सटीक जवाब दूंगा, कोई इधर उधर की लाग लपेट नहीं करना, एकदम ऑन टू द पॉइंट बात करनी। तो एक तो लॉजिकल बात करते थे, दूसरा आर्ग्यूमेंट इतना फोर्सफुल होता था, इतना सशक्त आर्ग्यूमेंट होता था और इतना परसुएसिव आर्ग्यूमेंट होता था कि आपके पास में उसकी काट नहीं होती थी, या फिर आपकी जवाब पर उनका जो उनका आपके सवाल पर उनका जो जवाब होता तो फिर वो आपको लाजवाब कर देता था, आप उसके बाद में फिर उससे एग्री किए बिना नहीं रह सकते थे, या फिर अगर आप डिसएग्री करना चाहते हैं तो फिर आपके पास में कोई काउंटर आर्ग्यूमेंट नहीं होता था, क्योंकि पढ़े लिखे इंसान थे, काफी ज्यादा कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में या उस वक्त के जो आपके नेता वगैरह थे उनमें काफी आप जो बौद्धिक स्तर के जो नेता होते हैं, एकदम आपका इंटेलेक्चुअल लेवल जिनका बहुत हाई है, उनमें इनका एक एक अग्रणी स्थान जो था वो डॉक्टर अंबेडकर साहब का माना गया। तो असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर बहुत लॉजिकल और आपके सटीक आर्ग्यूमेंट्स इन्होंने दिए हैं और उसके नतीजे में Constitution जो है पूरा ड्राफ्ट वगैरह उसको बहुत सक्सेसफुली ये स्टीर करा के ले गए, ये उसकी स्टीयरिंग वगैरह उसको पायलट करा के ले जाने में इनका एक जिम्मेदारी, एक एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसीलिए इनको जो है कई बार आपका father of the constitution of India कहा जाता है, भारत के संविधान का निर्माता या पिता जो है इनको जनक माना जाता है, क्योंकि इनका जितना रोल था Constitution मेकिंग में या फिर जितना इंपॉर्टेंट रोल था शायद किसी और का नहीं था, और अगर ये ना होते तो इतना इफेक्टिवली इस रोल को शायद ही कोई व्यक्ति उतना अच्छे से निभा पाता। संविधान तब भी बनता, कोई ना कोई बना ही लेता, भारत में ऐसा नहीं है प्रतिभाशाली लोगों की कमी नहीं है, मगर जिस तरह से इन्होंने काम किया है और जिसके चलते इतना स्मूथली ये काम हो गया, भारत जैसे इतने जटिल देश के लिए, इतनी आप कह सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स सोसाइटी के लिए ऐसा संविधान बनाना कोई मतलब बच्चों का खेल नहीं था, और वो भी 141 दिनों में बना के तैयार कर देना तो और मुश्किल बात थी, सालों लग जाते इस तरीके की चीजें करने में कहीं और अगर होती। मगर धन्य भारत की भूमि की ऐसे लोगों ने यहाँ पे जन्म लिया है जिनके चलते फिर अल्टीमेटली इतने कॉम्प्लेक्स काम इतने कम वक्त में हो गए। तो इनको फादर ऑफ द Constitution कहा जाता है। The, this brilliant writer, constitutional expert, undisputed leader of the scheduled caste and the chief architect of the Constitution of India is also known as Modern Manu. तो इनकी और भी कई सारी क्वालिटीज वगैरह थी। एक तो उन्होंने काफी अच्छी अच्छी किताबें लिखी हैं, काफी जबरदस्त किताबें हैं इनकी, कई चीजों पर क्रिटिक है, कई चीजों के ऊपर अच्छी किताबें लिखी हैं। तो एक अपने आप में ब्रिलियंट राइटर थे। इसके साथ में कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे, संविधानों को पढ़ा, साठ साठ सत्तर सत्तर देशों के संविधानों को अब देखना पड़ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट तो थे ही, तभी उन्होंने सारा काम किया। लीगल लीगली बहुत अच्छा जो है इनका दिमाग था, अच्छे खासे लॉयर भी थे।
तो अनडिस्प्यूटेड जो है, आप इसमें कोई शक की बात ही नहीं है कि शेड्यूल कास्ट या जो आपकी बैकवर्ड क्लासेस हैं या फिर जो आपकी डिप्रेस क्लासेस हैं उनके एक अनडिस्प्यूटेड लीडर के तौर पर जो हैं इन ये इन्होंने अपने आप को स्थापित किया था आज़ादी के पहले भी और जब तक जी आज़ादी के बाद में उसके बाद में भी। और भारत के संविधान का चीफ आर्किटेक्ट इन्हें माना ही जाता है, फादर ऑफ द constitution इन्हें कहा ही जाता है। इसी के चलते कई बार इनको मॉडर्न मनु के नाम से भी जाना जाता है। यह सवाल भी पूछा जा सकता है कि भारत में मॉडर्न मनु किसको कहा जाता है, जवाब याद रखिएगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को जो है मॉडर्न मनु कहा जाता है। कई सारे आपके एग्जाम्स वगैरह हैं उसमें क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है, फैक्चुअल सवाल है, तुक्का मारने की कोई गुंजाइश नहीं, या तो आपको पता है या आपको नहीं पता है, उस वाली कैटेगरी का क्वेश्चन हो जाएगा ये कि मॉडर्न मनु कैसे कहा जाता है। याद रखना है डॉक्टर अंबेडकर साहब को मॉडर्न मनु के नाम से जाना जाता है। चलें अब बात करते हैं Constitution के इन्फोर्समेंट की, भारत का संविधान लागू कैसे किया गया, थोड़ा सा उसके बारे में बातचीत करते हैं। तो जिस जैसा कि मैंने आपसे कहा कि 26 नवंबर 1949 को संविधान सभा ने Constitution को पास कर दिया, इनैक्ट कर दिया। उसी दिन आपके प्रेसिडेंट ने और दो सौ निन्यानवे में से जो दो सौ चौरासी लड़के मौजूद थे भाई लोगों ने साइन कर दिया, उस दिन से आपका Constitution इनैक्ट हो गया, मगर पूरा का पूरा लागू नहीं हुआ। कुछ प्रोविजन ऐसे थे Constitution के जो आपको उसी वक्त लागू करने थे, जैसे कि आपका सिटीजनशिप से रिलेटेड आपका प्रोविजंस हो गए, भारत में इलेक्शन किस तरह से कराए जाएंगे उससे रिलेटेड आपके हो गए, प्रोविजनल पार्लियामेंट यानी कि जब तक इलेक्शन होकर नई पार्लियामेंट चुनकर नहीं आ जाती तब तक भारत की संसद के रूप में जो काम कर रहे हैं ये संसद आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली काम कर रही है, आपकी संविधान सभा जो प्रोविजनल पार्लियामेंट के तौर पर काम कर रही है, या 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हो, हो जाएगा उसके बाद जब तक नए इलेक्शंस नहीं होते तब तक जो आपका प्रोविजनल पार्लियामेंट के तौर पर ये और आगे काम करेंगे, उससे रिलेटेड जो भी कानून वगैरह पास करने थे और जो भी अब आपका ट्रांजिशनल प्रोविजंस वगैरह थे इससे रिलेटेड वो सारे के सारे काफी सारी चीजें हैं, आर्टिकल्स वगैरह एज सच मैटर नहीं करते हैं, मगर हाँ ये जो काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोविजंस वगैरह थे, सिटीजनशिप हो गया, आपका इलेक्शंस हो गए, इस तरीके की चीजें 26 नवंबर 1949 जिस दिन आपके इस पे साइन हुए हैं उसी दिन लागू हो गए। और उसके बाद में जो आपका रिमेनिंग पोर्शन थे या फिर जो मेजर पार्ट था संविधान का उसको 26 जनवरी 1950 से जो है लागू माना गया। तो 26 नवंबर 1949 इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोविजंस, आर्टिकल्स रटने की जरूरत नहीं है कि आप पूरे पूरे याद कर लें, इतना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर हाँ एक दो नाम याद रखिएगा कि सिटीजनशिप से रिलेटेड प्रोविजन, इलेक्शन से रिलेटेड प्रोविजन, प्रोविजनल पार्लियामेंट से रिलेटेड प्रोविजंस, ये सारे के सारे जो प्रोविजंस वगैरह थे, शॉर्ट टाइटल्स वगैरह से रिलेटेड आपके प्रोविजंस, ये सारे के सारे प्रोविजंस एट द टाइम 26 नवंबर को लागू हो गए और बाकी जो मेजर पार्ट था संविधान का जो बड़ा हिस्सा था वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। अब 26 जनवरी 1950 को ये को जिस दिन आपका बचा हुआ है या फिर मेजर संविधान लागू हुआ है वो उस दिन को जो है हम लोग date of the commencement of the constitution के तौर पे मनाते हैं, या फिर कई बार इसको आ, हम लोग इसको पॉपुलरली जिस नाम से जानते हैं वो क्या है, रिपब्लिक डे। तो इसको रिपब्लिक डे के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन हमारे देश में संविधान लागू हुआ और इस दिन से जो हजारों सालों की आपकी प्रथा चली आ रही थी, राजा महाराजा और माई बाप, ये सब खत्म हो गया। उस दिन डिसाइड हो गया कि भारत में सर्वोच्च अगर कोई है तो संविधान है, कोई व्यक्ति जो है वो सर्वोच्च नहीं है। भारत में सब संविधान के नीचे आते हैं, संविधान के अनुसार सबको चलना पड़ेगा।
संविधान की नजर में सब बराबर हैं, कोई किसी को किसी के ऊपर आपका जो है प्रिविलेज वगैरह नहीं रखता। तो उस दिन जो है ये जो हजारों सालों की आपकी एक प्रथा चली आ रही थी कि राजे रजवाड़ों का सब सब टोटल बंद, उस दिन से जो है कानून का राज सही मायनों में आ गया। ये किताब है, ये हमारे लिए सेक्रेड बुक है, ये जो है सर्वोच्च है और इसके अनुसार जो है भारत के ऊपर शासन किया जाएगा, चाहे कोई भी करे। इसी में लिखे हुए नियम कायदों के अनुसार वो राज करेगा। इसमें जिन बातों का ध्यान दिया गया है उन्हीं के अनुसार उसको चलना होगा और इसके इसमें जिन बातों पर प्रतिबंध लगाया है कि तुम ये कर सकते हो और ये नहीं कर सकते हो, उसके अनुसार वो बंधा हुआ है, वो चाहे कोई भी व्यक्ति हो। ये बात उस दिन से आपकी डिसाइड हो गई, तय हो गई और उस दिन से भारत ने, हिंदुस्तान ने सबसे बड़ी डेमोक्रेसी और सबसे बड़े लोकतंत्र के रूप में अपना सफर शुरू किया शुरू किया जो आज तक जारी है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सवाल ये उठता है कि 26 जनवरी में ऐसी क्या खास बात थी कि आपने इस दिन जो है संविधान को लागू किया है, मेजर पोर्शन जो, जो था आपका संविधान का उसको लागू किया। अब 26 नवंबर को इनैक्ट हो गया तो उसी दिन पूरा का पूरा संविधान लागू कर देते, क्या दिक्कत थी? तो आपने कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन जिनके बिना काम नहीं चलता था उनको तो लागू कर दिया, बाकी संविधान आपने बोला कि नहीं ठहरो अभी दो महीने, आपके जनवरी में जो है 1950 में लागू करेंगे। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह यह थी कि या फिर यूं बोलूं कि 26 जनवरी की तारीख को स्पेसिफिकली संविधान लागू करने के लागू करने के लिए चुनने के पीछे की वजह, इस तारीख का अपना एक ऐतिहासिक इंपॉर्टेंस है, एक हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है इस तारीख का, उसलिए जो है इस तारीख को संविधान लागू किया गया था। हुआ यह था कि 26 आपका जो उन्नीस सौ उनतीस में आपका जो कांग्रेस का सेशन हुआ था लाहौर में, उसमें यह डिसाइड हुआ था दिसंबर के महीने में कि ये जो आने वाला 1930 का जनवरी है, इसकी जो 26 तारीख रहेगी या फिर जो 26 जनवरी 1930 आ रही है, इस दिन हम लोग आपका इंडिपेंडेंस डे या फिर पूर्ण स्वराज का जो आपका दिन है उसको मनाएंगे, या फिर हम लोग इस दिन से आपका स्वराज डे या फिर पूर्ण स्वराज का दिन जो है सेलिब्रेट करेंगे। इंडिपेंडेंस डे आपको ऑब्जर्व करना है और ट्राई कलर वगैरह जो है उसको आपको देश भर में फहराना है। ये सारी की सारी बातें दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का जो आपका लाहौर सेशन हुआ था उसमें डिसाइड हुई। उसमें कांग्रेस ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने प्रस्ताव पास किया था कि ये जो आपका 1930 में अभी आपका 26 जनवरी आ रहा है, इसको पूर्ण स्वराज दिन के तौर पर मनाया जाएगा या फिर इंडिपेंडेंस डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाएगा। अब उसके बाद में हुआ यह कि आपकी आजादी जो है वो आ गई आपका 15 अगस्त 1947 को। अब 30 आपका 1930 से लेकर 1947 तक, यानी कि लगभग आपका 30 से 40, 40 से 47, 17 साल के करीब जो है आपने आजादी एक अलग दिन मनाई और उसके बाद इंडिपेंडेंस अब आपको 15 अगस्त को मिल गया। तो अब आपने ये बोला कि क्योंकि इस दिन का एक अलग अपना हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, इसलिए इस दिन हम लोग रिपब्लिक डे वगैरह जो है वो सेलिब्रेट करवाएंगे। अब इतने वक्त तक इंडिपेंडेंस डे मनाते आ रहे थे, पूर्ण स्वराज डे हम लोग सेलिब्रेट कर रहे थे, तो अब ऐसे नहीं जाने दे सकते इस तारीख को, इस तारीख को कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। तो फिर ये चीज जो है करवाई गई है। तो 1930 से तीस में जो है इस दिन पूर्ण स्वराज डे डिक्लेयर किया गया था और सेलिब्रेट किया गया था। उसके बाद में इसको लगातार जो है सेलिब्रेट किया गया था। कब? आपका लाहौर सेशन उन्नीस सौ उनतीस में इस चीज को डिसाइड किया गया, तो उसके बाद से किया जा रहा था। अब क्योंकि आजादी 15 अगस्त को मिल गई, इसलिए उन्होंने बोला कि इस तारीख को जाया नहीं करते, इस दिन हम लोग रिपब्लिक डे वगैरह सेलिब्रेट करवाएंगे। खैर, इसलिए इस तारीख 26 जनवरी के दिन जो है फिर आपका संविधान लागू करवाया गया और रिपब्लिक डे आज तक मनाया जाता है।
सेड that जिस दिन भारत का संविधान जो है फाइनली लागू हो गया पूरी तरह से with the commencement of the constitution, जिस दिन भारत में पूरे तरीके से आपके संविधान का या कानून का राज आ गया, जिस दिन जो आ, जो है आपकी कानून की किताब, आपका जो कानून की किताब या संविधान की किताब सर्वोच्च हो गई, भारत में सबसे ऊपर जो है संविधान आ गया, उस दिन इसके कमेंसमेंट के साथ ही साथ आपका जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था ये खत्म हो गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो था वो खत्म हो गया, इनसे रिलेटेड जो भी चीजें थी, इनैक्टमेंट थे, अमेंडमेंट थे, सप्लीमेंट थे, सब कुछ जो है समाप्त हो गया। भारत का संविधान लागू होते ही बाकी सारी जो चीजें थी सब खत्म हो गई और भारत का संविधान सर्वोच्च हो गया। अभी तक यह था कि भारत आजाद था, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 के तहत आजादी मिली थी, उसके चलते कानून चलाए, आपकी व्यवस्था चलाई जा रही थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत तहत अब सब बंद हो गया, सब खत्म। अब ये सारी चीजें मैटर नहीं करती, सब नगण्य है। अब भारत का संविधान जो है सर्वोच्च हो गया। तो उस दिन जो है जितने भी आपके कानून नियम कायदे चलाए जा रहे थे आजादी के बाद से, जिसके तहत देश चल रहा था, सब बंद। हालांकि एक बात है, इसको ध्यान रखना होगा, एक कानून था abolition of privy council jurisdiction act 1949, इसको एबॉलिश नहीं किया गया, इस, इसको जो है खत्म नहीं किया गया था, इसको जो है कंटिन्यू किया गया था। तो याद रखिएगा, भारत का संविधान लागू होते ही इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 इसको उड़ा दिया, इसको खत्म कर दिया। दूसरा आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 उसको खत्म कर दिया। अब इसमें जितने भी इनैक्टमेंट थे, जो भी आपकी बाकी सारी चीजें थी इससे जुड़ी हुई, सब खत्म कर दी गई। मगर ये जो abolition of privy council jurisdiction act 1949 चल रहा था, क्या होता है इसको भी आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में, ये जो है इसको कंटिन्यू किया गया था, इसको खत्म नहीं किया गया था, याद रखिएगा इस बात को। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to end of today's session. आज का जो हमारा सेशन था इसमें हम लोगों ने जो हमारा Constitution के इनैक्टमेंट की पूरी की पूरी प्रक्रिया या पूरी की पूरी जो प्रोसेस रही है उसको देखा है, उसको समझा है एंड उसके बारे में जो भी बातचीत हमें करनी थी वो सारी कर कर हम लोगों ने ख़त्म करी है। नेक्स्ट जो हमारा सेशन रहेगा उसमें हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसको किस बात पर क्रिटिसाइज़ किया गया, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में क्या खामियां निकाली गई या उसकी किस बात के ऊपर आलोचना की गई, संविधान सभा का का जो क्रिटिक है वो सारी की सारी बातचीत हम लोगों को करनी है, मगर वो सारी बातचीत नेक्स्ट सेशन में। आज का जो सेशन है इसको हम लोग यहीं पर कंक्लूड करते हैं। आ, समाप्त करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग मैग्नेट ब्रेन्स की हमारी वेबसाइट पर जाएं। जैसा कि मैंने आपको सेशन के शुरू में ही बताया था कि यहाँ पर आपको सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है और ना सिर्फ वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का कंटेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, इसके अलावा आपको और भी जो दूसरा कंटेंट वगैरह है वो भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। जब आप वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर आपको आपका किंडर गार्डन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक जितने भी आपके सब्जेक्ट्स वगैरह होते हैं, जो भी आपकी क्लासेस वगैरह हैं, सबका कंटेंट वगैरह जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में, सीबीएसई का कंटेंट, इसके अलावा यूपी बोर्ड का कंटेंट और भी बाकी सारा जो भी कंटेंट वगैरह है वो सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जाता है। आईआईटी जेई का कंटेंट हो गया, नीट का कंटेंट हो गया, यूपीएससी का हो गया, ओलंपियाड का हो गया, एनटीएससी का हो गया, और भी बाकी आपके जो कई सारे कोर्सेज वगैरह हैं, कई सारे एग्जामिनेशंस वगैरह के, कई सारे दूसरी चीज़ों के आपको यहाँ पर एक्सेस करने के लिए मिलेंगे। बाकी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन का अपना जो जो भी कंटेंट वगैरह है वो तो है ही, अलग अलग आपके जो एग्जामिनेशन हैं उसकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अलग अलग उनकी प्लेलिस्ट, स्टैंडर्ड प्लेलिस्ट वगैरह बना के रखी गई हैं। जब आप उन पर क्लिक करते हैं तो जितना उनकी एग्जाम रिक्वायरमेंट का कंटेंट या कोर्स है वो सारा का सारा आपको एक्सेस करने के लिए मिलता है। जैसे यहाँ पे लाइन से जो है आपके जो अलग अलग एग्जामिनेशन हैं उनका कंटेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। अब अगर आपने आरआरबी पीओ पे क्लिक किया तो उसके सारे के सारे कोर्सेज आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। इसमें फिर आप जो भी एक्सेस करना चाहते हैं वो देख सकते हैं। असिस्टेंट का दे दिया है, फिर आरबीआई ग्रेड बी का, आईबीपीएस क्लर्क का है, जो भी दूसरे एग्जामिनेशंस वगैरह हैं जिसपे भी आप क्लिक करोगे उसका कंटेंट आपके सामने निकल कर आ जाएगा। अभी कंटेंट आपके सामने आ गया, इसको आप एक्सेस कर लीजिए। जैसे कि अगर आपने general studies वगैरह पे क्लिक किया तो उसका कंटेंट खुल जाएगा, करंट अफेयर पे किया तो उसका, एप्टीट्यूड रीजनिंग पे किया तो उसका, फाइनेंशियल अवेयरनेस या बैंकिंग पे किया तो उसका, या फिर आपका क्रैश कोर्स पे किया तो उसका, जो भी आप कंटेंट वगैरह पे क्लिक करेंगे वो आपके सामने निकल कर आ जाएगा। general studies पे अगर आप क्लिक करते हैं तो उसका सारा का सारा कंटेंट आपके सामने है। इसको आप एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं, जितना चाहें उससे उतना फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था, सब कुछ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इससे जितना हो सके उतना बेनिफिट उठाएं, जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को एज दें, सॉलिडिफाई करें और अपना सिलेक्शन को उतना ज़्यादा इंश्योर करें। दूसरों को भी इसके बारे में बताएं एंड इसका बेनिफिट वगैरह दूसरों तक भी पहुंचाएं, खुद का भी भला करें और दूसरों तक भी जो है इसके बेनिफिट्स वगैरह को पहुंचाएं। सो इसी नोट पे calling it the day and concluding the lecture. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जिसमें हम लोग कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के ऊपर जो भी क्रिटिसिज्म वगैरह हुए थे उनको डिस्कस करेंगे। तब तक अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, कंसिस्टेंसी के साथ में आगे बढ़ते रहें, प्रिपरेशन करते रहें। Thank you, जय हिंद।